नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। आज हम बात करने वाले हैं एसी सिस्टम के कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स के बारे में जो हमारे को आती हैं और उनका क्या कारण रहता है वो मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूँ। फटाफट शुरू करते हैं। देखो सर, सबसे पहला जो कारण है वो ऑलमोस्ट सब लोगों को पता है कि कम गैस होने की वजह से हमारी गाड़ी में कूलिंग नहीं आती है। नॉर्मली सब लोगों को पता है कि भाई गैस कम हो गई होगी, पर होता क्या है कि हम जाते हैं मैकेनिक के पास में और वहाँ पे हम गैस भी फिल करवा लेते हैं। गैस फिल करवाने के बावजूद जो है वो हमारी गाड़ी में कूलिंग नहीं आती है। तो हालांकि एसी की पूरी मैंने सीरीज़ बना रखी है, आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको हो सकता है आपकी कॉमन वहाँ पे प्रॉब्लम जो है मिल जाएगी। उसका रीज़न ये है, काफ़ी प्रॉब्लम्स मैं डिस्कस कर चुका हूँ, उसको डायग्नोज कैसे करना है। तो गैस भरवाने के बावजूद अगर आपकी गाड़ी में कूलिंग नहीं आ रही है तो सर मैं यहाँ पे एक बता दूँ आपको चीज़, कम गैस होने की वजह से तो दिक्कत है ही है, ज़्यादा गैस होने की वजह से भी आपके एसी सिस्टम में कूलिंग सही से नहीं आती है, क्योंकि आपका जो कंप्रेसर है वो फटाफट ट्रिप मारेगा दोनों कंडीशंस में। अगर गैस कम होगी तब भी आपका जो कंप्रेसर है वो ट्रिप मारेगा जल्दी जल्दी, और गैस ज़्यादा होगी तब भी आपका कंप्रेसर ट्रिप मारेगा, क्योंकि उसको समझ में नहीं आएगा यार कितना कंप्रेस करना है मामला, ठीक है, कंप्रेस करे जा रहा हूँ हो ही नहीं रही है, ठीक है, तो कंप्रेसर ऐसा सोचेगा फटाफट ट्रिप होता जाएगा वो। तो ज़्यादा गैस भी आपके एसी सिस्टम में नुकसानदेह है, ज़्यादा गैस भी नहीं भरनी। अब मेरे पास क्विड है तो इसमें साढ़े तीन सौ ग्राम गैस भरी जाती है, मैं ऑलरेडी सबको बता चुका हूँ। तो 350 ग्राम्स ही आपके एसी सिस्टम में गैस होनी चाहिए। और आर वन थर्टी फोर ए अगर आपके सिस्टम में जो सी गैस भरी जाए, मैक्सिमम एसी सिस्टम में अभी जो गाड़ियाँ आ रही हैं उनमें आर एक सौ चौंतीस A, R one three four A he gas भरी जाती है, वो ही आपको अपने एसी सिस्टम में यूज़ करनी है। ये तो खैर ऑलमोस्ट सबको पता है। अब जो दूसरा कारण है, दो कारण हो गए, लो गैस, हाई गैस, मतलब ज़्यादा गैस हो जाएगी तब भी दिक्कत हो जाएगी, सॉरी। तो अब तीसरा जो कारण आता है वो है आपका बड़ा मेजर कारण और उसको हम अनदेखा कर देते हैं, वो है आपका रेडिएटर फैन। अगर रेडिएटर फैन आपका नहीं घूम रहा है, ठीक है, फुल कैपेसिटी के साथ में अगर नहीं घूम रहा है, तब भी आपकी गाड़ी में कूलिंग नहीं होगी सही से। उसका सीधा सीधा कारण ये है कि गैस जो है वो वहाँ पे कंडेंसर में जाके जब जाएगी कंडेंसर में, फैन उसको ठंडा ही नहीं करेगा, तो दोनों आपके जो आपकी जो हाई प्रेशर लाइन है वो भी और जो आपकी डिस्चार्ज पाइप है वो भी, उनका टेम्परेचर दोनों का सेम रहेगा, तो आप फटाफट पकड़ लोगे। ये मैं पिछली वीडियो में आपको बताया था। तो ये भी एक कारण रहता है कि रेडिएटर फैन नहीं घूमने का, राइट। तीसरा कारण रहता है अगर आपका कंडेंसर जो है, जो फ्रंट सबसे आगे जो ग्रिल रखी है, लग रखी है, जिन लोगों को नहीं पता है, आपके जब बम्पर देखेंगे, बम्पर के पास में जो दो ग्रिल हैं, एक आपका रेडिएटर है और एक आपका कंडेंसर है। जो आगे लग रखा है वो आपका कंडेंसर है। तो कंडेंसर अगर आपका क्लॉग्ड है, वहाँ पे मिट्टी फंसी है, पत्ते फंसे हैं या बग्स फंसे हैं, जैसे मच्छर वच्छर जब चलाते हैं हम गाड़ी को तो फंस जाते हैं वहाँ पे, उसकी वजह से भी आपकी गाड़ी में कूलिंग कम होती है। उसका कारण ये है, वहाँ पे एयर फ्लो सही से होगा ही नहीं, कंडेंसर आपका कूल ही नहीं हो कर पाएगा आपकी गैस को, ठीक है। ये तो तीन कारण हो गए। अब चौथा जो टेक्निकल रीज़न रहता है वो रहता है आपका जो कंप्रेसर ऑयल आपकी गाड़ी में यूज़ किया जाता है उसका एक्सेसिव मात्रा में होना। अब मैंने आपको बताया था कि क्विड में 60 एम एल, सिक्सटी एम एल जो है कंप्रेसर ऑयल यूज़ किया जाता है कंप्रेसर में। तो कंप्रेसर ऑयल अगर आपने 80 एम एल डाल दिया, 90 एम एल डाल दिया, तब भी आपकी गाड़ी में कूलिंग नहीं आएगी। तो मेरा कहने का मतलब यहाँ पे ये है, अगर आपका रेडिएटर भी रेडिएटर भी सही से चल रहा है, आपकी गाड़ी में गैस भी एकदम सही मात्रा में है, आपका जो कंडेंसर है वो भी क्लीन है और आपका कंप्रेसर भी सही है, तब आपको कंप्रेसर ऑयल पक्का चेक करना है। अच्छा, कंप्रेसर ऑयल जो है उसका कलर देख के ही आप बता सकते हैं कि गाड़ी में कूलिंग में कोई समस्या है कि नहीं है। कूलिंग सिस्टम में उसका जो कलर है एकदम क्लियर होता है, क्लिस्टर क्लियर पानी की तरह। तो अगर हल्का सा ग्रेइश है, बिल्कुल हल्का सा, तब तो चलो ठीक है, थोड़ा बहुत मतलब फ्लश करके आपका सिस्टम का काम चल जाएगा। पर अगर कंप्रेसर ऑयल आपका बिल्कुल ब्लैक कलर में निकलता है, तब आपका सिस्टम जो है सर्विस सेंटर वाले तो हंड्रेड परसेंट चेंज करेंगे, चेंज ही करना चाहिए वैसे तो, पर आप उसको फ्लश भी कर सकते हैं। पर फ्लश करने के लिए यहाँ पे बता दूँ, पानी से बिल्कुल फ्लश मत करिएगा। पानी अगर आपके सिस्टम में चला गया वो पूरा सिस्टम का कबाड़ा कर देता है। कभी-कभी देखोगे आप गाड़ी में आइसिंग हो जाती है, मतलब बर्फ़ जम जाती है कूलिंग कॉइल में। तो बर्फ़ जमने का एक कारण वो भी रहता है कि आपकी गाड़ी में ह्यूमिडिटी है, मतलब AC सिस्टम में ह्यूमिडिटी है, मीन्स वहाँ पे वाटर ड्रॉपलेट्स हैं, पानी है वहाँ पे, तो ये भी एक कारण रहता है। तो कंप्रेसर ऑयल आपको चेक करना है सही से, अगर ख़राब है आपका AC सिस्टम में आपको लग रहा है ब्लैकिश कलर का आता है, तब आपका जो फिल्टर है कूलिंग टैंक में फिल्टर चेंज होगा, ठीक है। और उसके बाद में पेट्रोल से ही आपको फ्लश करना है पूरा AC सिस्टम, ठीक है। उसके बाद में पूरा वैक्यूम होगा, वैक्यूम करने के बाद में ही आपकी जो गैस है AC सिस्टम में भरी जानी चाहिए। एक और जो मेजर कारण होता है लो कूलिंग का, वो सीधा-सीधा कारण होता है कि आपके AC सिस्टम में एयर ट्रैप हो चुकी है। जब भी आपकी गाड़ी में AC की गैस भरी जाएगी उस टाइम पे वैक्यूम करना बहुत ज़रूरी है। कम से कम आधे घंटे तक अपनी गाड़ी में आप AC सिस्टम में वैक्यूम करिए गैस भरवाने से पहले। और ध्यान रखिए कि जब भी गैस भरी जाती है तब भरने के टाइम पे जो पाइप, येलो वाली पाइप है, उसमें हल्की फुल्की भी जो है वो एयर नहीं रहनी चाहिए, वहाँ पे भी आपको अच्छे तरीके से वैक्यूम करना है। थोड़ी बहुत भी अगर एटमॉस्फेरिक एयर उसमें चली जाती है तब भी आपकी गाड़ी में कूलिंग की समस्या रहेगी रहेगी, चाहे आप कितनी मर्जी गैस डाल लो, अगर एयर ट्रैप उसके साथ में हो गई तब भी वहाँ पे दिक्कत आने वाली है। अब कुछ लोगों को समस्या ये आती है कि आपका एक वेंट में से गर्म हवा आ रही है और एक वेंट में से कम हवा आ रही है। तो उसके देखो काफ़ी कारण रहते हैं, पर मैं मेजर कारण जो बता देता हूँ आपको। फर्स्ट कारण होता है leakage of gas from cooling coil. Cooling coil से आपकी जो AC की गैस है वहाँ पे लीक कर रही है। तो होगा ये कि कूलिंग कॉइल का आधा हिस्सा ठंडा रहेगा, आधा हिस्सा गर्म रहेगा।
तब आपको एक वेंट में से गर्म हवा आएगी, एक वेंट में से जो है वो ठंडी हवा आएगी। एक कारण तो ये हो गया। दूसरा कारण ये हो गया कि गैस आपके एसी सिस्टम में कम है। तो उसका डायग्नोज करने का तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको हिसिंग नॉइस आएगी एक्सपेंशन वाल्व के पास में से, जैसे हिसिंग नॉइस होती है ना, वैसी नॉइस आएगी आपको, सांस सांस की आवाज़ आएगी। तब आपको समझ आना आपकी गैस जो है वो सिस्टम में कम है, उसकी वजह से भी आपको एक साइड में गर्म हवा और एक साइड में ठंडी हवा आएगी। रीज़न सिंपल सा है, जब भी आपकी जो गैस है जब एक्सपेंशन वाल्व से होके कूलिंग कॉइल में घुसेगी, आपका आधी कूलिंग कॉइल जो है, जो शुरू का शुरुआत का हिस्सा है वो तो ठंडा रहेगा, और जैसे ही वो आगे पहुंचेगी आगे वाले एंड में, तब वहाँ पे जाके वो गर्म हो जाएगी, ठीक है। तब आपको एक वेंट में से गर्म हवा आएगी, एक वेंट में से ठंडी हवा आएगी। अच्छा, कम कूलिंग का एक बड़ा इंटरेस्टिंग किस्सा और होता है, वो आपको मैं प्रैक्टिकल भी दिखाऊंगा एक वीडियो में। आपका जो एयर मिक्सचर वाला डोर है, एयर मिक्सचर कौन सी बात कर रहा हूँ मैं, गर्म हवा और ठंडी हवा मिक्सचर वाला, पेट्रोल वाला नहीं, ठीक है। जो आपके डैशबोर्ड में लग रखा है, आपके कूलिंग कॉइल के जस्ट पास में जो फ्लैप्स लग रखे हैं, उन फ्लैप्स फ्लैप्स में लीकेज होने की वजह से भी आपकी गाड़ी में कम कूलिंग होती है। होता क्या है कि गर्म हवा और ठंडी हवा दोनों को जो मिक्स करने वाला, जो ब्लॉक करने वाला दरवाज़ा है, मतलब ये समझ लो एक किस्म से वो गेट है, तो वो गेट जो है वो सही से ब्लॉक नहीं कर पाता है। गर्म हवा भी आपके एसी सिस्टम में जाती रहती है, हालांकि गाड़ी तो आपकी ठंडी कर रही है, ठीक है, सही से एफिशिएंट कर रहा है आपका काम, पर जो एयर मिक्सचर डोर है वो ही सही से काम नहीं कर पा रहा है, तो आपकी गाड़ी में गर्म हवा आती ही रहेगी, राइट। अब एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे और बता दूं, आपके एसी कंप्रेसर की जो बेल्ट है अगर वो सही से टाइट नहीं होगी, यहाँ पे ध्यान रखना सर ये चीज़, कई बार ऐसा होता है हम पूरी चीज़ चेक कर लेते हैं, सब कुछ सही रहता है, फिर भी गाड़ी कूल नहीं कर पाती सही तरीके से। तो उसका एक कारण ये रहता है कि आपके जो कंप्रेसर की बेल्ट है उसकी टाइटनेस नहीं होती है सही तरीके से, वो सही टॉर्क पे टाइट नहीं होती है, सही टेंशन पे टाइट नहीं होती है, उसकी वजह से भी आपकी गाड़ी में कूलिंग की समस्या आती है। तो ये छोटे-छोटे कुछ रीज़न थे, बाकी मैं देखूंगा जैसे ही अगर मेरे को मौका मिलेगा एसी सिस्टम के ऊपर मैं वीडियो बनाने का, एक गैस पूरी रिफिलिंग करके भी आपको कैसे एसी सिस्टम में आपको गैस भरनी है सही तरीके से, उसकी भी एक वीडियो बना दूंगा आपके लिए। हालांकि अभी तो गर्मियाँ चली गई, कुछ खास बचा नहीं है माहौल, तो ये छोटी-छोटी बातें हैं और डिस्कस करते रहेंगे काफ़ी। तो एसी सीरीज़ की ही एक वीडियो थी, तो उस वीडियो का ऑलमोस्ट ये लास्ट पार्ट है, इसके बाद में मैं नेक्स्ट चीज़ शुरू करूँगा। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।